Hi guys and welcome back to my channel FZ classes. तो गाइस आज है सेवन्थ सितंबर और है वेडनेसडे। आज हम thehindu का एनालिसिस करेंगे, यानी कि इस न्यूज़पेपर में देखेंगे कि कौन-कौन से आर्टिकल क्या हैं हमारे सिलेबस से मैच खाते हैं, यानी कि कौन-कौन से आर्टिकल हमारे सिलेबस से क्या है इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले पेज पे आपको सिर्फ एडवर्टीजमेंट देखने को मिल जाएगा। अब देखते हैं फर्स्ट पेज पे क्या आया है thehindu के। तो इसमें सबसे पहला आर्टिकल जो है हमारे सिलेबस से इम्पोर्टेंट है। अभी आप जानते होंगे बांग्लादेश की जो पीएम है शेख हसीना, वो उन्होंने क्या करी है, इंडिया पे विजिट करी है और किस चीज़ पर बात करी है उन्होंने, एक तो पावर सेक्टर, एक डिफेंस और एक वाटर शेयरिंग पे। तो Bangladesh PM favours early solution for Teesta, Teesta river पर उन्होंने क्या किया है, अर्ली सॉल्यूशन पर बात करी है। और अदर इश्यूज जैसे मैंने बताया कौन कौन से, वाटर शेयरिंग पर, पावर पर और डिफेंस पर उन्होंने बात करी है। Kushiyara water treaty among the seven deals sign between the two countries, दो कंट्रीज के बीच में जो सेवन डील्स हुई हैं उसमें से एक कुशियारा वाटर ट्रीटी भी है। अब देख लेते हैं इस आर्टिकल्स में और क्या क्या इंपॉर्टेंट है। India as the most important and closest neighbour है, किस चीज़ का, बांग्लादेश का। हम क्या है, जो महान भारत है वो क्या है, क्लोजेस्ट नेबर है। That is bound with Bangladesh के साथ वो बाउंड है थ्रू 54 कॉमन रिवर्स क्या है बांग्लादेश की और इंडिया की मिली हुई हैं। And 4000 kilometre of border India और बांग्लादेश आपस में शेयर करते हैं। The two sides sign seven agreement covering railways में एग्रीमेंट साइन करा है, साइंस में, टेक में, स्पेस में, मीडिया में और वाटर शेयरिंग में क्या करा है, दोनों कंट्रीज ने अभी क्या करा है, कोऑपरेशन देखने को मिला है। और हमारे लिए इस आर्टिकल में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो तीस्ता नदी, दूसरा कुशियारा वाटर ट्रीटी। सबसे पहले तीस्ता नदी के बारे में देख लेते हैं। तो तीस्ता रिवर एक 414 किलोमीटर आपको लॉन्ग रिवर देखने को मिल जाएगी, जो कि राइज होती है कहाँ से, पो हुनरी mountain of eastern Himalayas, flows through the Indian states of Sikkim से वो फ्लो होती है, वेस्ट बंगाल से फ्लो होती है through Bangladesh and enters the Bay of Bengal में क्या होती है, लेफ्ट साइड के इंडिया में क्या हो जाती है, वो गिर जाती है। लेफ्ट साइड के इंडिया में क्या हो जाती है, वो गिर जाती है। It drains an area of an two twelve thousand five hundred forty kilometre square in India, इतना एरिया वो इंडिया में कवर करती है। It flows through in Mangan district, Gangtok district, Pakyong district, Kalimpong district, Darjeeling district, Jalpaiguri district, Cooch Behar district and the cities of Rangpo, Jalpaiguri, Mekhliganj and it joins Brahmaputra river at Phulchari upazila in Bangladesh में क्या करती है, बांग्लादेश में क्या करती है, ब्रह्मपुत्र रिवर से ज्वाइन हो जाती है। 305 किलोमीटर की portion of the river lies in the India, कितना किलोमीटर इंडिया में इसका पोर्शन देखने को मिल जाएगा, three zero five kilometre. And rest in Bangladesh, और सारा का सारा क्या है बांग्लादेश में। तीस्ता एक लार्जेस्ट रिवर है ऑफ सिक्किम की एंड सेकंड लार्जेस्ट रिवर है किसकी, वेस्ट बंगाल की, आफ्टर गंगा के बाद। राइट साइड में आपको तीस्ता देखने को मिल जाएगी सिलीगुड़ी में, वेस्ट बंगाल में। अब देख लेते हैं कुशियारा वाटर ट्रीटी क्या है। तो कुशियारा रिवर एक डिस्ट्रीब्यूटरी है, डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर है किसकी, बांग्लादेश की और असम की। दो तरह की क्या होती हैं जो पानी जोड़ती हैं मेन रिवर में, वो दो तरह की रिवर होती हैं, एक तो ट्रिब्यूटरी और डिस्ट्रीब्यूटरी। ट्रिब्यूटरी क्या करती है, मेन रिवर में पानी जोड़ती है, और डिस्ट्रीब्यूटरी क्या करती है, मेन रिवर से पानी ले जाती है। तो कुशियारा रिवर क्या है, एक डिस्ट्रीब्यूटरी है जो बांग्लादेश और असम की है इंडिया में। It forms in the Indian Bangladesh border, ये फॉर्म करती है as in branch of an Barak river. ये किसकी ब्रांच है, बैरक रिवर की। When the Barak separates into the Kushiyara and Surma, किसमें जब बैरक सेपरेट होती है कुशियारा में और शोरमा में, the waters that eventually form the Kushiyara originate in the uplands of the state of Assam. वही पानी क्या कर, करता है, फॉर्म करता है किस चीज़ को, कुशियारा को। And pick up tributaries from Nagaland और मणिपुर से क्या करता है, वो ट्रिब्यूटरी अपनी तरफ खींचता है। From its origin at the mouth of Barak में इसका ओरिजिन है, ऑल्सो नोन एज उस जगह को क्या बोलते हैं, अम्सहिल्ड बाइफर्केशन पॉइंट, ये इसे आप याद रख सकते हैं, Aumsville bifurcation point. The Kushiyara flows westward forming the bordering between Assam, India और सिलहेट डिस्ट्रिक्ट ऑफ बांग्लादेश का ये क्या करती है, बॉर्डर आपस में शेयर करती है। It flows between the towns of Zakiganj, Sylhet and Karimganj, Assam में जो है उसमें क्या करती है, ये टाउन्स में फ्लो होती है। And after the village of Panjaripuri enters entirely into the Beanibazar Upazila of Bangladesh. It then flows south western, किसमें फ्लो करती है, past the village of an Dogara in Kurera Bazar union where the river turns southward passing the village of an, ये सब विलेज आपको देखने को मिल जाएंगे, इनमें क्या होती है, पास होती है। At its deepest during the rainy season the Kushiyara can reach a depth of 10 metre तक क्या होती है, कुशियारा गहरी हो जाती है। ड्यूरिंग द ड्राई सीजन, जब गर्मी का सीजन आता है, it can appear to dry, बहुत ड्राई हो जाती है, dry up almost completely in a few places with the bulk of load being carried subsurfaces such as the braided system area south of an Azimganj Bazar. In 2022 में इंडिया और बांग्लादेश ने साइन करा एक interim water sharing pact with regarding to the Kushiyara river. ये यहाँ से पॉइंट लिया गया है आर्टिकल में। 2022 में इंडिया और पाकिस्तान ने जो सेवन चीज साइन करी है, सेवन डील जो साइन करी है, उसमें एक इंटरिम ये भी साइन किया है वाटर शेयरिंग पैक्ट किसकी, कुशियारा रिवर का। अब नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसके साइड में राइट साइड में आपको एक नेक्स्ट आर्टिकल देखने को मिल जाएगा, इसको आप रीड कर सकते हैं। एससी ने पूछा सेंटर से, SC ask centre state to allay EWS quota concerns को लेकर। ये बहुत दिन से इसकी बात चल रही है ईडब्ल्यूएस कोटा कंसर्न्स को लेकर। अब बेसिक कंसर्न्स देख लेते हैं क्या है। With the SC Supreme Court scrutinizing the EWS quota, senior advocate Gopal Sankaranarayanan had prepared the draft legal issue for the bench to examine. ये सब एग्जामाइन किया गया है। Whether the 103rd Constitution Amendment Act Removes the basis of Indira Sawhney judgment that quota can not be given on a purely economic basis. Purely economic basis पर ईडब्ल्यूएस को कोटा नहीं दिया गया है इंदिरा साहनी जजमेंट के द्वारा। Whether the amendment breaches the basis structure of the constitutions in excluding the SEBC, OBC, SC, ST from the scope of EWS reservation से इन सब कैटेगरी को दूर रखा गया है। Whether it breaches the equality code and the constitutional scheme by giving sanctity to the existing reservation which is only created temporary. Temporary उसको कर दिया गया है, सिर्फ रिजर्वेशन को ऐसे दिखाया गया है। Whether it breaches, uh, breaches the 50% quota limit by permitting EWS reservation up to सिर्फ उन्हें 10% दिया गया है, 15% को दिखाकर। Whether the imposition of EWS quota in private unaided institutions violates the basic structure. जहाँ पर EWS quotas को इम्पोज किया गया है वहाँ पर इसको वॉयलेट्स का देखने को मिल रहा है। अब इस आर्टिकल में हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इंदिरा साहनी जजमेंट। देख लेते हैं इंदिरा साहनी जजमेंट के बारे में थोड़ा सा। ये जजमेंट आया था 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे में। The Supreme Court in its verdict upheld the government order, being of the opinion that the caste was an acceptable indicator of backwardness. Thus the recommendation of reservation of OBC के लिए रिजर्वेशन लाया गया था इन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज में। किसमें? सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विसेज में। वाज फाइनली उसको इम्प्लीमेंट किया गया था 1992 में। The Supreme Court of India gave verdict that 27% central government reservation for OBC is valid. फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने क्या कह दिया था, जो 27% सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज में क्या होगा, ओबीसी का कोटा वैलिड होगा। हाउएवर सम स्टेट डिनाइड, कुछ स्टेट्स ने इस चीज़ को मना करा था। एग्जिस्टेंस ऑफ क्रीमी लेयर, यानी कि ये बताया था जो ओबीसी में क्रीमी लेयर है, यानी कि जो अच्छा पैसा कमाने वाले हैं उनको एक कोटा ना दिया जाए। And a remote, uh, report commission by the Supreme Court was implemented, और इस रिपोर्ट को क्या कर लिया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने इम्प्लीमेंट कर दिया था। The case was pressed again in 1999 में एक केस वापस आया and the Supreme Court reaffirmed the creamy layer exclusion and extended it to an SC और एसटी। फिर क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने जो क्रीमी लेयर थी ना ओबीसी की, उसको हटा दिया और एससी और एसटी को इसकी जगह ला दिया। This judgment also overruled general manager Southern Railway versus Rangachari and Akhil Bharatiya Shoshit Karmachari Sangh Railway versus Union of India verdict को इसने क्या कर दिया, ओवर रूल्ड कर दिया। Which said that the reservation could be made in promotion as well as appointment. उन्होंने कहा कि रिजर्वेशन सिर्फ किसमें होना चाहिए, प्रमोशन में, यानी कि पोस्ट का प्रमोशन हो, और अपॉइंटमेंट में क्या हो, रिजर्वेशन हो। फिर इंदिरा साहनी जजमेंट आया वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया को लेकर, held the reservation can not be applied in promotion. Indira Sawhney ने कहा कि रिजर्वेशन जो है ना वो प्रमोशन में नहीं होना चाहिए, सिर्फ अपॉइंटमेंट्स में हो और ओबीसी के लिए हो, एससी के लिए हो, एसटी के लिए हो, लेकिन प्रमोशन में नहीं होना चाहिए। 1992 में Indira Sawhney versus other Union of India में जजमेंट चला, let down the limits of the states power को लिमिट कर दिया गया कि स्टेट अब इसमें कुछ नहीं बोलेगा।
It upheld the ceiling of 50% quota, emphasized the concept of social backwardness and prescribed 11 indicators to ascertain backwardness. इसमें ये बताया कि हम आपको 11 इंडिकेटर्स देते हैं जिससे ये पता लग सकता है कि कौन बैकवर्डनेस में है। द नाइन जज बेंच बनी। Judgment also establish the concept of qualitative exclusion such as creamy layer. Creamy layer को हटाने के लिए एक जज, नाइन जज की बेंच बनी। The creamy layer is only applicable in case of an other backward class and not applicable on other groups like SC और ST. तो क्रीमी लेयर सिर्फ उनके लिए हट सकती थी, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। ये अप्लाई नहीं था किसके लिए, एससी और एसटी के लिए। क्रीमी लेयर किसके लिए हट सकती थी, सिर्फ ओबीसी के लिए, एससी और एसटी के लिए नहीं। Exclusions, the creamy layer criteria was introduced at rate, rate एक लाख in 1993 and revised to rate ढाई लाख इन 2004 एंड चार लाख, साढ़े चार लाख इन 2008 एंड छः लाख इन 2013 और आठ लाख इन 2015। ये एनुअल इनकम क्या होगी, अगर जिसकी होगी तो उसको क्या करा जाएगा, क्रीमी लेयर में माना जाएगा। अब हमने इंदिरा साहनी जजमेंट देख लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। हाँ, ये इसी पेज पर क्या है, एक और आर्टिकल है जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। India gets its first nasal Covid vaccine. India ने क्या करा है, अभी first nasal Covid vaccine India को क्या हुई है, मिली है, जो कि India first nasal Covid nineteen vaccine है, जिसको डेवलप किया है किसने, भारत बायोटेक ने। किसने, भारत बायोटेक ने। Has been approved for a primary immunization in those 18 and above. 18 और अबाव के लिए अब उसको क्या किया जाएगा, अप्लाई किया जाएगा। ये हेल्थ मिनिस्ट्री मनसुख मंडाविया ने ट्यूसडे में कहा है। तो इसके बारे में आगे भी आएगा तो हम आगे न्यूज़पेपर में इसको और कवर कर लेते हैं, कर लेंगे। तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल। जो नेक्स्ट आर्टिकल है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो कौन से पेज पे दिया गया है, वो दिया गया है सेवन्थ ओपेड पेज पे। तो इसमें आंध्र प्रदेश की क्वालिटी को बताया गया है। The road to good infrastructure Andhra Pradesh में देखने को मिल जाएगा। A new policy of the Andhra government is expected to improve logistic services. Andhra Pradesh achieve the first rank in the ease of doing business for 2020 और 21 में क्या करा आंध्र प्रदेश ने, अभी फर्स्ट रैंक हासिल की है किसमें, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में। अब देख लेते हैं, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, सिर्फ इस आर्टिकल को आप, अ, पढ़ सकते हैं, इससे आपकी वोकेबलरी क्या हो जाएगी, टाइट हो जाएगी। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है वो एट्थ पेज पे किया गया है, टेक्स्ट और कंटेस्ट में। तो इसमें हमें क्या पढ़नी है, एक स्कीम पढ़नी है, पीएम श्री स्कीम। इसमें क्या हुआ है, अभी चौदह हज़ार पाँच सौ The number of schools to be developed हुए हैं as a model school under the Pradhan Mantri school for rising India, यानी कि पीएम श्री स्कीम के अंदर। अब देख लेते हैं कि पीएम श्री स्कीम क्या है। तो पीएम श्री स्कीम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। According to ministry of education the scheme will be called at PM Shri schools, PM school for rising India. Under it as many as 14,500 school across states and UTs will be redeveloped at to reflect the key feature of the new education policy 2022। 14,500 स्कूल्स खोले गए हैं स्टेट्स और यूटी में, जो कि रीडेवलप करेंगे की फीचर्स ऑफ, वो क्या करेंगे, हाईलाइट करेंगे किस चीज़ को, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में आई थी। The plan was first discuss with the education minister of states and UTs. पहले प्लान को डिस्कस किया गया है जो एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं स्टेट्स और यूटीज के, ड्यूरिंग एक कॉन्फ्रेंस रखी गई थी organise by the ministry of education in June at a Gandhinagar in Gujarat. Union Education Minister Dharmendra Pradhan had then said that the initiative will be taken forward in consultation with the state. He had added that the while there are exemplary schools like Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya, the PM Shri will act as an NEP labs. PM Shri कैसे काम करेगा? NEP lab, lab की तरह। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल, आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, वो दिया गया है टेंथ पेज पर। तो इसमें आर्टिकल है Quad discuss China moves Covid vaccine. Quad किस पर डिस्कस कर रहा है? चाइना मूव्स पर और कोविड वैक्सीन पे। तो इस आर्टिकल में हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है, क्वाड। क्वाड के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। तो क्वाड क्या है? क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है, जिसको हम क्यूएसडी भी बोल सकते हैं। ये एक स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी डायलॉग है between Australia, India, Japan and US के बीच में। That is maintain by the talks between member countries. In member countries से क्या होता है, इस ये मेंटेन किया जाता है। The dialogue was initiated in 2007 में इसको इनिशिएट किया गया था by the Japanese prime minister Shinzo Abe के साथ। With the support of an Australian Prime Minister John Howard, Indian Prime Minister Manmohan Singh and US Vice President Dick Cheney. The dialogue was paralleled by the joint military exercise of an unprecedented scale titled Exercise Malabar. इन चारों के कंट्रीज के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसे क्या बोलते हैं हम, exercise Malabar. The diplomatic and military arrangement was widely viewed as in response to increased Chinese economic and military power. सिर्फ इसका मकसद यही है कि जो इंडियन ओशन में चाइना का इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर बढ़ रहा है उसको किसी तरीके से रोका जाए। And the Chinese government response to the quadrilateral dialogue by issuing formal, uh, diplomatic protest to its member. वो क्या करती है कि इसके विरुद्ध क्या करती है, वो इन मेंबरों के डिप्लोमेटिक टाइज को क्या करती है, प्रोटेस्ट करती है। It Asians NATO, Indian Foreign Minister S. Jaishankar denies China allegation and claimed India never had a NATO mentality. कि क्या करते हैं इंडियन जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, साहब वो क्या करते हैं, डिनाइज करते हैं इंडिया की, चाइना की एलिगेशंस, जो कि वो क्लेम करता है कि हमने क्या करी है, नाटो को मेंटली नहीं लिया है। The Quad ceased following the withdrawal of Australia during Kevin Rudd's tenure as Prime Minister, reflecting ambivalence in Australian policy about the growing tension between the US and China in Asian Pacific. Following Rudd's replacement by Julia Gillard आए थे रूस की जगह 2010 में। Enhance military cooperation between US और ऑस्ट्रेलिया के बीच में क्या करा, फिर यूएस और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशन अच्छे हो गए, ऊपर क्या हो गए थे, थोड़े ख़राब हो गए थे। Leading to the placement of US Marines and Darwin's U Australia overlooking the Timor Sea, Timor Sea and Lombok Strait. Meanwhile, India, Japan and US continue to joint hold joint naval exercise under Malabar. अब शॉर्ट में देख लेते हैं इसके बारे में, एब्रीवेशन आपको क्वाड देखने को मिल जाएगी। एस्टेब्लिश कब हुआ था, 2007 में। टाइप इसका इंटर गवर्नमेंटल सिक्योरिटी फोरम है। इंटर गवर्नमेंटल मतलब जो, अ, देशों की गवर्नमेंट होती है वो आपस में क्या करती है, बातें करती हैं। रीजन इंडो पैसिफिक। मेंबर्स कौन कौन से हैं इसके, Australia, India, Japan, US. Quad plus additional member कौन से हैं, New Zealand, South Korea, Vietnam. अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट आर्टिकल इसी पेज पे, पेज पे जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो है hilsa fish reach Kolkata ahead of Durga Puja. Durga Puja के अंदर क्या हुई है, अभी हिल्सा फिश कहाँ पहुंच गई है, कोलकाता वेस्ट बंगाल में पहुंच गई है। बांग्ला, Bangladesh allows 2450 tons of fish. Bangladesh ने क्या कर दिए है, अलाउज कर दिए हैं 2450 टन्स ऑफ फिश। अब देख लेते हैं हिल्सा फिश क्या होती है। तो हिल्सा फिश होती है, हिल्सा भी बोलते हैं इसको बंगाली में, also known as ilishi, hilsa, hilsa herring और हिल्सा सैट भी इसको बोलते हैं। एक स्पीस है किसकी, एक स्पीसीज है फिश की, रिलेटेड टू ए हीरिंग से रिलेट करती है, in the family of Clupeidae. It is very popular है and sought after food fish in the Indian subcontinent में इसको देखने को मिल जाएगी। And the national fish of Bangladesh क्या है, नेशनल फिश ऑफ बांग्लादेश, ये आप याद रख सकते हैं। नेशनल फिश ऑफ बांग्लादेश क्या है, ilish. And the state fish of West Bengal, ये वेस्ट बंगाल की क्या है, स्टेट फिश है। The most famous hilsa fish comes from Chandpur, Bangladesh से क्या होती है, बहुत फेमस क्या होती है, हिल्सा फिश आती है। The fish contributes about 12% of the total fish productions and about 1.15% of GDP in Bangladesh. यानी कि इसका इकोनॉमिक भी क्या है, ब-, बहुत अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा। इकोनॉमिक भी ये क्या है, बहुत अच्छी परफॉर्म करती है। On 6 August 2017, Department of Patent Designs and Trademark under the Ministry of Industries of Bangladesh has declared the recognition of Ilish as the product of Bangladesh. इन दोनों ने क्या कर दिया था, इसे क्या कर दिया था, बांग्लादेश का प्रोडक्ट बना दिया था। As of 2021, 86% of the world total ilish supply originate in Bangladesh, which applied for geographical indication. क्या हुआ है कि दो, 2021 में 86% वर्ल्ड की टोटल इलिश सप्लाई कहाँ से ओरिजिनेट होती थी? बांग्लादेश से, जिसने इसको क्या बना दिया है? जियोग्राफिकल इंडिकेशन बना दिया है बांग्लादेश का 2004 में। About four lakh fifty thousand people are directly involve in the catching of the fish as a large part of their livelihood. वो उनसे क्या होता है, उनका लिवलीहुड चलता है पीपल्स का। Around 4 to 5 million people are indirectly involve with the trade. Indirectly क्या होते हैं, 4 टू 5 मिलियन लोग जो होते हैं वो ट्रेड से क्या होते हैं, इससे जुड़े रहते हैं। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल इसी पेज पे दिया गया है, अफ्रीकन चीतास में arrive on Modi's birthday. African cheetahs जो अभी हम नामीबिया से ला रहे हैं वो क्या होंगे, मोदीज के बर्थडे तक इंडिया में पहुँच जाएँगे। Big cat likely to be sent to Kuno Palpur, Kuno Palpur forest में क्या होंगे, बिग कैट आएँगे यानी कि चीता आएँगे। Says statement from MP government के द्वारा ये स्टेटमेंट किया गया है। तो इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो चीता, दूसरा क्या है कुनो पाल्पर फॉरेस्ट यानी कि कुनो पाल्पर, अ, क्या है, ये पार्क कहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो देख लेते हैं चीता क्या है। तो तीत-, चीता एक लार्ज कैट नेटिव है अफ्रीका की, अफ्रीका में रहता है और सेंट्रल ईरान में रहता है। फास्टेस्ट लैंड एनिमल है, क्या है ये, फास्टेस्ट लैंड एनिमल है। Estimated to be capable of running at 80 to 128 kilometre per hour ये चल सकता है, 80 to 128 kilometre per hour. With the fastest reliably recorded speed, इसकी कितनी बताई जाती है, कितनी इसकी रिकॉर्ड स्पीड करी है, 93 and 98 kilometre per hour. And as such as has several adaptation for speed including a light build, long thin legs हैं इसके इस वजह से, और लॉन्ग टेल है इस वजह से क्या होता है, तेज भग पाता है। It typically reaches seventy, sixty seven, ninety four centimeter at an shoulder and the head and body length is between, ये आपको नहीं याद रखना कि लेंथ कितनी है इसकी बॉडी की, हैंड की, लेग की। Its head is small and rounded, head आपको इसका स्मॉल और राउंडेड देखने को मिल जाएगा। Has an short snout and an black tear like facial streaks, यानी कि इसके आपके मुँह पर आपको धारियाँ देखने को मिल जाएँगी। The coat is typically tawny to creamy white और pearl buff and is mostly covered with an evenly spaced solid black spots इसके शरीर पर पूरे पर देखने को मिल जाएँगे। 4 सब स्पीसीज आर रिकॉग्नाइज, इसकी 4 स्पीसीज आपको देखने को मिल जाएँगी। The cheetah live in a, the cheetah live in in 3 main social groups, females and their cubs, male coalitions में रहते हैं, गठबंधन में रहते हैं, सोलिटरी मेल्स आपको देखने को मिल जाएँगे। While females lead a nomadic life searching for a prey in large home ranges, males are more sedentary and instead establish much smaller territories in areas with plentiful prey and access to female. अब देख लेते हैं इनकी जो सब स्पीसीज हैं उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सब स्पीसीज में आपको सबसे पहले साउथ ईस्ट अफ्रीकन चीता देखने को मिल जाएगा, जो एक नॉमिनेट सब स्पीसीज है। It's genetically diverse from Asiatic cheetah से डाइवर्स हुआ है इतने साल पहले। एज ऑफ 2016 the largest population of nearly 4000 Individual is sparsely distributed Angola, Botswana, Mozambique, Namibia, South Africa और ज़ैम्बिया। ये सब के सब आपको अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। अब दूसरी इसकी सब स्पीसीज क्या है, एशियाटिक चीता। एशियाटिक चीते के डिटेल्स देख लेते हैं। This sub species is confined to central area में, ईरान में आपको देखने को मिलेगा। And is the only surviving cheetah जो पॉपुलेशन है पूरे एशिया में, सिर्फ यही क्या करती है, सर्वाइव करती है। As of 2022 only 12 individual were estimated to survive in Iran, सिर्फ 12 ही बचे थे ईरान में। 9 ऑफ विच आर मेल्स और 3 इसमें क्या थे, फीमेल्स थी। North East African cheetah, the sub species occur in the northern Central African Republic में रहता है, चैड में, इथोपिया में और साउथ सूडान में रहता है। In a small and heavily fragmented population है इसकी। In 2016 the largest population of 238 individuals occur in the northern CAR, Central African Republic and south eastern Chad. It diverged genetically from the Southeast Africa cheetah, uh, 72,000 16,000 years ago. और एक और सब स्पीसीज है चीता की, North West African cheetah. The sub species occurs in Algeria, Benin, Burkina Faso, Burkina Faso, Mali and Niger में रहता है। In 2016 the largest population of 191 individual occurred in Adrar des Ifoghas, Ahagars and Tassili N'Ajjer in in south eastern, south central Algeria and north eastern Mali. It is listed as critical endangered on the IUCN red list. आप इसको याद रखते हैं, ये क्या है, IUCN की रेड लिस्ट में क्या है, क्रिटिकल इंडेंजर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इस आर्टिकल में एक और चीज़ हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी, वो क्या था, क्यूनो पॉल्पर नेशनल पार्क। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। क्यूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो एस्टेब्लिश हुई थी, इसकी हिस्ट्री 1981 में हुई थी, with an initial area of about 344.68 kilometre square. In the 1990s में इसका एरिया ये आया था। It was selected as an possible site in implement the Asiatic lion reintroduction project, project यानी कि जो री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट लाया गया था एशियाटिक लॉयन के लिए, वो यहीं पर ही लाया गया था। Which aimed at an establishing a second lion population in India. इसमें बताया गया था क्या हो, इसमें सबसे ज़्यादा सेकंड लॉयन पॉपुलेशन हो इंडिया की। Between 1998 and 2003, about 1650 inhabitants of 24 villages were resettled to sites outside the protected area. Protected area जो बनाया जाता है नेशनल पार्क के, उसके बाहर इतनी आपको 1650 inhabitants of 12 villages, 24 villages आपको देखने को मिले थे। Most of the inhabitants were in Shahriya, Sahrai tribes peoples. The villages were in also home to Jatav, Brahmin, Gujjar, Kushwaha, Yadav peoples. In area of 9 to 4 kilometer square surrounding the wildlife sanctuary was added as buffer zone to human settlement.
In 2009, Kuno Wildlife Sanctuary was also proposed and possible site for cheetah reintroduction in India. In December 2018, the state government changed the status of wildlife sanctuary to Kuno National Park. इसको आप याद रख सकते हैं। दिसंबर 2018 में स्टेट गवर्नमेंट ने क्या कर दिया था, इसका स्टेटस बदल दिया था, इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से एक क्यूनो नेशनल पार्क बना दिया था and enlarge the protected area को बड़ा कर दिया था by 413 kilometre square. Gujarat state had resisted the relocation of lion since it would make the Gir sanctuary lose its status, the world's only home to Asiatic lion. पहले गुजरात में पाए जाते हैं, अब इसमें भी पाए जाते हैं। In April 2013, the Indian Supreme Court ordered Gujarat to send some of their Gir lions to MP to establish second populations. तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या कहा था गुजरात से कि कुछ लॉयन क्या करो एमपी में भी कूनो नेशनल पार्क में भेज दो। The court had given wildlife authorities 6 months to complete the transfer, यानी कि ट्रांसफर के लिए 6 महीने कोर्ट ने इसको दिए थे। अब कूनो नेशनल पार्क के बारे में भी हमने जान लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो फोर्टीन्थ पेज पर दिया हुआ है बिजनेस में। Global challenges won't dent India's recovery, यानी कि जो ग्लोबल चैलेंजेस हुए हैं जैसे रशिया यूक्रेन का वॉर, यूएस और ताइवान की, यूएस और चाइना के टेंशन, उससे क्या होगा इंडिया की डेंट पर कोई, इंडिया की रिकवरी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये किसने कहा है? मूडी ने। मूडी क्या है? एक रेटिंग एजेंसी है। अब इस आर्टिकल में हमारे क्या इंपॉर्टेंट है? मूडी। मूडी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो Moody's Investor Service, often refer to a Moody's, is the bond credit rating business of Moody's Corporation. इसका क्या है? बॉन्ड क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है मूडीज कॉर्पोरेशन की। रिप्रेजेंट करती है company's transitional line of business and its historical name. Moody's Investor Service provides international financial research. ये कर, क्या करती है? इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिसर्च करती है on bonds issued by commercial government entities. जो commercial government entities bond release करती है ना, उन पर ये स्टडी करती है। Moody's along with in Standards and Poor's and Fitch Group is considered one of the big three credit rating agencies. जब मूडीज किसके साथ मिल जाती है? Standard and Poor and Fitch Group, ये क्या बन जाती हैं? Big three credit rating agency बन जाती हैं। It is also included in the Fortune 500 list of 2011. The company ranks the credit worthiness of an borrowers using a standardized rating scale with measure expected investor loss in the event of default. अब देख लेते हैं मूडी के बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में। तो मूडी एक टाइप है किस चीज़ का? सब्सिडरी। इंडस्ट्री कौन सी है? बॉन्ड क्रिएटिंग रेटिंग, जैसे हमने बड़ी थी, पढ़ी थी अभी। प्रेडिसर कौन था, इससे पहले कौन थी? Moody's Analysis Publishing Company. Found कब हुई थी ये? 1909 में, 113 साल पहले। हेडक्वार्टर इसका आपको याद रखना है 7 World Trade Center New York City में, यूएस में आपको देखने को मिल जाएगा। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज में कितने हैं? 5076। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो इसी पेज पर नेक्स्ट आर्टिकल दिया गया है, future oil supply will mostly come from Gulf.
ऑयल मिनिस्टर ने क्या कहा है, जो अब फ्यूचर में जो ऑयल हमारा सप्लाई होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा किससे आएगा, गल्फ से आएगा। Moscow is now India second biggest supplier after Iraq. Iraq के बाद क्या होगा, मॉस्को जो रशिया में है वो क्या होगा, सेकंड बिगेस्ट सप्लायर होगा इराक के बाद इंडिया के लिए। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मॉस्को की लोकेशन, क्योंकि गाइस प्रीलिम्स में और मेंस में, प्रीलिम्स में तो ज़्यादातर क्या होता है, जो कंट्रीज़ होती हैं, कंट्रीज़ की जो सिटीज़ होती हैं, जो कैपिटल्स होती हैं, उनकी क्या होता है, उनकी आ, हर बार क्या होता है, एक आध ना एक क्वेश्चन आ जाता है उनकी लोकेशन पर। अब देख लेते हैं मॉस्को आपको वर्ल्ड मैप में कहाँ देखने को मिलेगा। तो मॉस्को आपको कहाँ देखने को मिलेगा, रशिया की कैपिटल है। और कहाँ पर देखने को मिलेगी मॉस्को आपको, मॉस्को देखने को मिल जाएगी आपको वेस्ट ऑफ रशिया। इसके आसपास आपको क्या देखने को मिल जाएगा, यूक्रेन देखने को मिल जाएगा, बेलारूस देखने को मिल जाएगा, फिनलैंड, स्वीडन, ये इसके नॉर्थ में, और साउथ में कौन के देखने को मिल जाएगा, कजाकिस्तान। और इसके आसपास की सिटी आपको देखने को मिल जाएंगी निजियम्स, नोवगोरोड, कजाक, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा इंपॉर्टेंट है। तो गाइज ये आर्टिकल थे जो आज हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद एंड नेवर गिव अप।